देखने को मिल रहा है, एक बार उस पर नजर डालते हैं। और आज Torrent Power में शानदार तेजी देखने को मिल रही है नतीजों के दम पर। नतीजों में क्या कुछ खास निकल कर आया है इस बार, ये एक बार देख लेते हैं। और अनीशा हमारे साथ जुड़ चुकी हैं पूरा एनालिसिस लेकर। अनीशा बताइए।
Torrent Power के शेयर में आज बहुत तेज़ी दिख रही है। इसका रीज़न है कि Q3 performance of course काफ़ी इंप्रूवमेंट दिखा रहा है because profitability has come in at 685 crores और ये ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 86% हायर है। बट ये देखना ज़रूरी है कि इसमें एक वन टाइम गेन है 400 करोड़ का, बट अगर उसको भी निकाल दे, जो इंटरनल ऑपरेशनल परफॉर्मेंस है वो भी इंप्रूव हो रहा है एंड that is why हम लोग ये रिएक्शन देख रहे हैं स्टॉक में। सबसे पहले डिस्ट्रीब्यूशन सेगमेंट की बात करें तो वहाँ पे भी जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो 21% से बढ़ा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, और जो डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस है वो काफ़ी सर्कल में कम हुआ है सब्सटैंशियली बाय 200 और 600 बेसिस पॉइंट के बीच में। जो कंपनी ने रिसेंट एक्विजिशंस किया था रिन्यूएबल एनर्जी सेगमेंट में, वो भी अभी प्रॉफिट में कंट्रीब्यूट करने लग गया है। तो 21 करोड़ का ऑलमोस्ट कंट्रीब्यूशन जो नए एक्विजिशन है उससे आ रहा है। एंड आगे जाकर भी कंपनी ने बोला है कि वो ऑलमोस्ट पाँच गीगावाट का अपना रिन्यूएबल पोर्टफोलियो रखना चाहता है तीन से पाँच ईयर में। ऑल्सो इसका डिविडेंड यील्ड काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा है, तो अब की बार कंपनी ने बाईस रुपीज़, बाईस रुपये पर शेयर का डिविडेंड अनाउंस किया है, जिससे डिविडेंड यील्ड अराउंड पाँच परसेंट आता है, जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। एंड ऑल्सो कंपनी ने पैरेलल लाइसेंस के लिए एप्लीकेशन किया है महाराष्ट्र के कुछ रीजन्स में। अभी इसका अप्रूवल आना बाकी है, बट अगर ये, अगर ये अप्रूवल आ जाता है तो it can be the next trigger for the stock. आगे ग्रोथ इससे काफ़ी बढ़ सकती है और इसीलिए एनालिस्ट काफ़ी एक्साइटेड हैं। इनफैक्ट एक्सिस कैपिटल ने अपना टारगेट टारगेट प्राइस अराउंड पाँच सौ पाँच रुपये रखा है एंड अपग्रेड किया है रेटिंग को एड वर्सेस रिड्यूस अर्लियर।
ठीक है, शुक्रिया अनिशा। तो Torrent Power आप ब्रोकरेजेस की तरफ से अच्छे टारगेट्स भी, और हम देख रहे हैं कि नतीजे बेहद शानदार रहे हैं और इसके बाद ये शेयर बस कर रहा है। पच्चीस हजार करोड़ रुपए के आसपास का मार्केट कैप है और पाँच सौ रुपए के ऊपर निकल गया है शेयर का भाव। अविनाश जी, एक क्लोजिंग कमेंट आपसे मैं लूंगा Torrent Power पर। देखिए, पावर के जो स्टॉक्स हैं, बहुत समय के बाद हम देख रहे हैं कि किसी स्टॉक में इतनी रौनक हमें दिख रही है, क्योंकि अडानी पावर ले लीजिए, टा, टाटा पावर ले लीजिए, लगता है इनका पावर निकल गया है बिल्कुल। Torrent Power के ये जो रिजल्ट हैं ये क्या संकेत दे रहे हैं और क्या Torrent Power आज की तेजी के बाद भी लोगों को खरीदना चाहिए, क्या मौका मिलेगा क्या? क्योंकि इसका 52 वीक का हाइक अभी भी छह सौ रुपए है, जो कि अभी यहां से सौ रुपए दूर है।
देखिए अभिषेक, मुझे लग रहा है कि पावर जनरेटिंग कंपनीज में जो Q3 के नंबर्स आ गए हैं वो मेरे ख्याल से बहुत ही शानदार आ गए हैं। Torrent Power का अगर हम extraordinary you know one on one time income निकाल दे तो नंबर्स बहुत सिग्निफिकेंट स्ट्रॉन्ग। पावर के थे, वहां पे नंबर्स बहुत शानदार आ गए। पावर जनरेशन अच्छा थीम रहेगा मेरे ख्याल से। अगर नजरिया मीडियम टर्म है तो इस लेवल से भी Torrent Power में अगर कोई खरीदता है तो अच्छा रिस्क रिवॉर्ड बनने की पॉसिबिलिटी रहेगी। हालांकि कभी वो you know 52 week high touch करेगा ये कहना मुश्किल है, लेकिन अगले 3-4 क्वार्टर्स के लिए तो ग्रोथ काफी स्ट्रांग लग रही है और अगर वॉल्यूम और थ्रूपुट भी बढ़ता है तो डेफिनेटली इसमें एक री रेटिंग और आने की अपेक्षा रहेगी। तो I think अगर पोर्टफोलियो की बात करें तो थोड़ा सा डेफिनेटली यहाँ पे पोजीशन ली जा सकती है।
ठीक है, थोड़ा सा पोजीशन ले सकते हैं। फर्दर इसमें री रेटिंग स्टॉक के प्राइस में होने की संभावना जरूर है। चलिए शो को अब।